हेलो व्यूअर्स, आज हम आपको बताने वाले हैं जो सेफ्टी टैंक होता है टॉयलेट के लिए तो ये ग्रामीण इलाकों में किस तरह से बनाया जाता है और किस तरह से अच्छा रहता है। तो आप जो ये टॉयलेट का सेफ्टी टैंक देख रहे हैं, ये राउंड में देख रहे हैं, स्क्वायर में देख दिखाएँगे आपको। तो ये राउंड में क्या रहता है, इसमें सेफ्टी टैंक पानी का भी और रिसाव और जो सेफ्टी टैंक है उसमें दोनों काम एक ही इसमें। और ये जो बैक साइड से पत्थर देख रहे हैं, इस जगह पत्थर भर के इसमें जो इसमें निकलने वाला जो पानी, इसका वेस्टेज पानी है, वो इसी में इन्वॉल्व होके ये ज़मीन में जाने वाला है। तो इस तरह से कंक्रीट करके इसमें ये टैंक बनाया है और इसे ऊपर से सीमेंट कंक्रीट के ढक्कन से ढक देने वाले हैं। और आगे आपको मैं स्क्वायर में दिखाऊंगा। तो आप दो तरह से कम रेट में इस सेफ्टी टैंक को बनवा सकते हैं। इस टाइप का भी एक सेफ्टी टैंक बनवा सकते हैं स्क्वायर में। तो इस तरह से आप इसमें स्क्वायर में बना के इसको आसपास की दो फीट की जो जगह है उसमें आप इसमें कंकर पत्थर भर के उसको ढक के ये कर सकते हैं, क्योंकि इसमें मुरुम की जगह रहेगी तो अच्छा रहता है। और आप काली मिट्टी है तो थोड़ा सा उसमें दो साइड से दो दो ढाई ढाई फीट आपको भर लेना है और इससे आपका पानी का रिसाव भी काफ़ी अच्छे तरीके से हो जाता है और सेफ्टी टैंक भी ज़्यादा दिन चलता है। अब ये चार बाय पाँच का है तो मेरे हिसाब से दस बारह साल इसको कुछ होने वाला नहीं है, क्योंकि काफ़ी इस जो और सेफ्टी टैंक दिख रहे हैं इसका काफ़ी अभी चलन है ग्रामीण इलाकों में, विलेज में, और शहरी में ये नहीं चलता है। ये सिर्फ विलेज के लिए ज़्यादा बेनिफिट्स देता है, क्योंकि शहर में इतना जगह नहीं रहता है। ये इधर थोड़ा जगह मिल जाता है ग्रामीण इलाकों में, तो इस जगह ये काफ़ी इसके पसंद किया है लोगों ने इसे, इस सेफ्टी टैंक को। और राउंड में भी आपको दो टाइप का दिखाया मैं, एक राउंड में और एक स्क्वायर में सेफ्टी टैंक दिखाया। ये अभी अभी पाइप लगाया जा रहा है और इसका जो ढक्कन है वो किस तरह से बनाया जाता है ढक्कन, तो वो भी सीमेंट कंक्रीट का मैं दिखाने की कोशिश करूँगा आपको। तो अभी इसको स्क्वायर में कर लिया है और थोड़ा थोड़ा इसमें खांचा छोड़ना है, जो इसमें पानी आता है सीवेज का, तो वो सीवेज और ये पानी मिक्स दोनों जाते हैं इसमें, तो उससे पानी बाहर प्रेशर से निकल जाता है। तो इसमें आगे दिखाऊंगा आपको, इस तरह से आपको एक ढक्कन बना लेना है और इसमें एक पाइप लगा सकते हैं ढाई का या तीन का, तीन इंच का, जो आपका उसमें से एयर पास कर सके। और इसमें आप टैंक को अटैच भी कर सकते हैं, एयर पास का भी निकाल सकते हैं, ओवरफ्लो के लिए भी दो पाइप छोड़ सकते हैं। ये पाइप्स आप इसमें ओवरफ्लो के लिए या ऊपर से आप इसको पाइप दे सकते हैं, ये देख सकते हैं इसमें फिट किया है। अभी इसे होल नहीं गिराया गया, सिर्फ अभी इसे ढक देंगे। तो ऊपर से भी आप कनेक्शन दे सकते हैं और इसकी हवा एयर निकालने के लिए इस तरह से भी कर सकते हैं। तो आपके हिसाब से आप इसमें एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसमें इस तरह से इसको टॉयलेट के सेफ्टी टैंक बनाए जाते हैं दोस्तों। Thank you, धन्यवाद।